नमस्कार, जय हिंद। तो देखिए, एनटीए ने लेटेस्ट अपडेट जारी किया है कि उसने एक इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम को पोस्टपोन किया है। तो वो कौन सा एग्ज़ाम है आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। तो उससे आप समझ सकते हैं कि NTA UGC NET भी बहुत जल्दी पोस्टपोन होने वाला है कोरोना की वजह से। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए। ये है Twitter handle doctor Ramesh Pokhriyal Nishank ji का, आप देख सकते हैं ये उनका ऑफिशियल अकाउंट है। सो देखिए यहाँ पे अनाउंसमेंट क्या किया गया है। यहाँ पे देखिए अनाउंसमेंट किया गया है कि जो जेईई मेंस का जो अप्रैल सेशन का जो एग्ज़ाम होने वाला था वो इन्होंने पोस्टपोन किया है। Postpone the JEE main 2021 April session. So देखिए ये भी एनटीए ही कंडक्ट करवाता है। ये देखिए इन्होंने इसका जो पेज है ये शेयर किया है एनटीए की तरफ से डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने। हम इसे पढ़ते हैं। सो देखिए, देखिए ये 18 अप्रैल यानी कि ये आज का लेटेस्ट जो है वो नोटिफिकेशन है एनटीए की तरफ से, जो रमेश पोखरियाल निशंक जी ने अपने ट्विटर कि postpone of the joint entrance exam यानी कि जेईई मेंस एग्ज़ाम 2021 सेशन। यहाँ पे देखिए ये बताया गया है कि जो एनटीए का एग्ज़ाम था वो देखिए मेंस का एग्ज़ाम जो था वो 4 सेशन में होना था, है ना, 4 सेशन में होना था, जिनमें से जो 2 सेशन हैं, है ना, 2 सेशन जो थे वो ऑलरेडी फरवरी में कंप्लीट किए गए, है ना। पहला सेशन देखिए जो फरवरी में था वो सेशन वन, वन कंप्लीट किया गया 23 यानी कि twenty third to twenty six February 2021 में पहला सेशन हो गया, और मार्च 16 मार्च और 18 मार्च यानी कि 16 मार्च और 18 मार्च को दूसरा सेशन हुआ। आप देखिए 4 सेशन में होना था, 2 सेशन ऑलरेडी कंप्लीट हो गए फरवरी और मार्च में, तो जिनमें से अपीयर्ड किया था इतने स्टूडेंट ने सेशन 1 सेशन 2 में। लेकिन जो अप्रैल सेशन आने वाला था वो होगा होना था 27, 28 और 30 यानी कि 27, 28 और 30 अप्रैल 2021 को अप्रैल में एग्ज़ाम होना था। लेकिन अभी क्या है कि जो कोरोना की इतनी ज़्यादा, इतना ज़्यादा कोरोना पेंडेमिक फैल चुका है, तो यहाँ पे देखिए looking the present situation of COVID nineteen pandemic and also taking into account and safety well being of the candidate examination functionary, तो यहाँ पे डिसाइड किया गया है एनटीए के द्वारा कि अप्रैल वाला जो सेशन है वो पोस्टपोन किया जाएगा। यहाँ पे देखिए साफ साफ लिखा है postpone the JEE mains 2021 April session, यानी कि देखिए 4 सेशन में से 2 सेशन फरवरी मार्च में हो चुके हैं, जो अप्रैल वाला था वो हो चुका है पोस्टपोन। सो जो रिवाइज डेट है इसकी वो कब जारी की जाएगी, वो जारी की जाएगी एग्जामिनेशन से 15 दिन पहले, यानी कि अप्रैल सेशन जो अभी पोस्टपोन किया है उसका अनाउंसमेंट अभी ये नहीं बताया कि कब एग्ज़ाम होगा, लेकिन एग्ज़ाम।
गया और सी मैट हो गया, N T A U G C NET हो गया, बहुत सारे एग्ज़ाम कंडक्ट कराता है। अब देखिए जेई मेंस का एग्ज़ाम जो है वो होने वाला था, वो जो है पोस्टपोन, लेकिन इसी को चलते हुए N T A U G C NET का एग्ज़ाम जो मई में होने वाला है वो भी यहाँ पे हो जाएगा पोस्टपोन। सो आप इसकी चिंता मत करिए, एग्ज़ाम वाकई ही पोस्टपोन होगा N T A U G C NET. तो देखिए नेट का मतलब है नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट, यानी कि देखिए पूरे देश के बच्चों के लिए टेस्ट है। अब देखिए जब तक पूरे देश में जो सिचुएशन है वो नॉर्मल नहीं हो जाती तब तक ये एग्ज़ाम नहीं होगा, तो एन टी का एग्ज़ाम भी ऐसे ही पॉसिबल है कि पोस्टपोन हो जाएगा। सो आप अपनी तैयारी को जारी रखिए। सो बने रहिए हमारे साथ। टेक।